साथ में चरण के रण में कौन सियासी उधा किसको टक्कर दे रहा है और किस सीट पर त्रिकोणियां मुकाबला देखने को मिल रहा है इस रेपोर्ट के ज़री आपको देख रहा होगा यूपी की महाभारत में जीत के आखरी द्वार के लिए कई सियासी सूर्मा बैदान में हैं यूपी की माउं सदर विधान सबा सीट पर दो ताकतवर परिवारों की पुरानी रंजिश का मसला है अपने भाए की हत्या के लिए न्याय चाहने वाला एक प्रत्याशी हत्या के आरोपी के बेटे के खिलाफ चुनाव लड़ रहा है बीजेपी के प्रत्याशी अशोक सिंग, बहुबली निता मुक्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी के खिलाब सुहेल दे भारती समाज पार्टी से मैदान में हैं इसके अलावा कॉंग्रिस के मादवेंदर सिंज्यादव चुनाव लड़ रहे हैं साथवे चरण के रण में एक विधान सबा सीट है जिस पर सब की निगाए टिकी है आजम गर्ड सदर विधान सबा सीट को यूपी के सियासत में काफी एहम मान जाता है इस बार इस सीट पर सफा के दुरगा प्रसाद यादव बीजे पी के अखिलिश मिश्रा और बीएस पी के सुशील कुमार सिंग के बीच मकाबला है बात पूरवान चल की एक और हाट सीट जानपुर की इस सीट पर पिछले 22 साल में किसी पार्टी या नेता ने लगातार जीत दर्ज नहीं की है बीजे पी से राज्य मंत्री गिरीश चंदर यादव 2017 में यहां से जीते थे इस बार वो लगातार दूसरी बार विधायक बनने का सपना सजोय हुए चुनावी मैदान में है जिने रोकने के लिए मुस्लिम भावले इस सीट से सपाने पूर विधायक मुहमद अर्शत खान को एहम जिम्मेदारी सौपी है वही कॉंग्रिस ने 2017 विधान सबा चुनाव में दूसरे नंबर पर रहे नदीम जावेद पर फिर से भरुसर जताया है सात्वे चरण के रण में एक और बड़ी सीट है फूल पूर पवई, वर्तमान में रवाकान के बेटे अरुन कुमार यादव बीजेपी से विधायक है लेकिन रवाकान समाजवादी पार्टी में वापसी कर चुके हैं और सपा के टिकेट से खुद चुनावी मैदान में है तो बीजेपी ने राम सूरत राजभर को टिकेट दिया है वहीं बीएसपी ने श्रकील एहमत पर भरुसर जताया है लेकिन इस बार बीजेपी के लिए सीट से जीत धोराना किसी चुनोती से कम नहीं है बात सात्वे चरंड की एक और विधानसबा सीट घोसी की मउज जिले की घोसी विधानसबा सीट भी इस बार काफी होट मानी जा रही है क्योंकि इस सीट पर किस्मत आजबाने के लिए योगी सरकार में मंत्री रहे दारा सिंग चुहान सपा के टिकेट से चुनावी मैदान में उतरे है बीजेपी ने भी अपने मौजुदा विधायक वजय राजबर को टिकेट दे कर ही दारा सिंग चुहान को घेरने की कोशिश की है वहीं बीजेपी ने मुस्लिम उम्मीदवार वसीम इकवाल को टार कर सपा के टिकेट पर उतरे दारा सिंग के वोट बैंक में स्थेद लगाने की कोशिश की है पुरवांचल के रण में जहुराबाद सीट भी काफी एहम है क्योंकि सीट से बीजेपी से अलग होकर सपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे ओम प्रकाश राजबर मैदान में है लेकिन यहां से उन्हें बीजेपी और बीएसपी से कड़ी चुनोती का सामना करना पड़ रहा है इस सीट पर ओम प्रकास राजबर और बीजेपी के काली चरन राजबर और बीजेपी की शादा पात्मा के बीच त्रिकोणीय मुखाबला माना जा रहा है बात पूरवांचल के कुछ और दिगजों की करें तो वारांसी के शिपपूर विधान सबा सीट से योगी सरकार के मंत्री अनिल राजबर मैदान में हैं लेगने सीट से उपी राजबर ने अपने बेटे अरविंद राजबर को गड़बंदन प्रत्याशी के तौर पर उतार कर मुखाबला दिल्चस्प कर दिया है जबकि बीजेपी के रवी मौर्या भी अच्छी टकर देते दिखाए दे रहे हैं साथवे चरण की वारांसी दुक्षन सीट पर भी सबकी निगाए हैं क्योंकि सीट पर एक दिल्चस्प मुखाबला देखने को मिल रहा है बीजेपी ने लगातार इस सीट पर जीत हासिल की है इस बार बीजेपी ने यूपी के मंतरी नील कंठ दिवारी को और समझवादी पार्टी ने किशन दिक्षित को टिकेट दिया है बीजेपी ने दिरेश कसौदन को मैदान में उता रहा है कुल मिलाकर सात्वे चरण के रण में कई बड़े नेताओं के किसमत दाव पर है ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा यूपी की महाभारत में कौन महारती किस पर भारी पड़ता है बीरो रिपोर्ट जी मिटू